हेलो दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर आपका Go4Prep की इस नई क्लास में। और आज हम जयशंकर प्रसाद जी के जीवन परिचय के बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। दोस्तों, इस वीडियो में हम जयशंकर प्रसाद जी की जीवनी, उनकी रचनाएं एवं उनकी मृत्यु कैसे हुई थी, इसके अतिरिक्त उनकी भाषा शैली क्या-क्या थी, इसके बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। दोस्तों, छायावादी युग के चार प्रमुख स्तंभों में से एक एवं हिंदी कवियों में महाकवि के रूप में सुविख्यात जयशंकर प्रसाद जी हिंदी साहित्य में विशेष स्थान रखते हैं। वो जो छायावादी युग के चार प्रमुख स्तंभ हैं उनमें से एक हैं। दोस्तों, हिंदी कवियों में अग्रणी स्थान रखने वाले छायावादी युग के कवि जयशंकर प्रसाद का जन्म काशी अर्थात बनारस में सुंघनी साहू नाम से प्रचलित एक वैश्य परिवार में 30 जनवरी सन अठारह सौ नवासी में हुआ था। इनका जन्म बनारस में और 30 जनवरी सन अठारह सौ नवासी को हुआ था। दोस्तों, इनके दादाजी का नाम शिवरत्न साहू था, जो कि भगवान शिव के परम भक्त एवं दयालु स्वभाव के थे, एवं इनके पिता का नाम देवी प्रसाद था। इनके परिवार का प्रमुख व्यवसाय तंबाकू का था। जो इनका परिवार था वह तंबाकू का व्यापार करता था। दोस्तों, प्रसाद जी का बाल्यकाल बहुत सुख में बीता। उन्होंने बाल्यावस्था में ही अपनी माता के साथ ओंकारेश्वर धारा क्षेत्र, उज्जैन, पुष्कर एवं ब्रज आदि तीर्थ स्थानों की यात्राएं की थी। अर्थात बाल्यकाल में वो बहुत सारे जो तीर्थ स्थान थे उनकी यात्राएं उन्होंने की थी। दोस्तों, इन्होंने अमरकंटक पर्वत श्रेणियों के बीच नर्मदा में नाव के द्वारा भी यात्रा की थी और यात्रा से लौटने के बाद ही इनके पिता का स्वर्गवास हो गया और उसके चार वर्ष के बाद ही इनकी माता का भी देहावसान हो गया। अर्थात इनके माता-पिता की मृत्यु जो है बहुत ही कम समय में हो गई थी। दोस्तों, इसके बाद इनकी शिक्षा एवं पालन पोषण इनके बड़े भाई शंभू रत्न जी ने किया। इनके जो बड़े भाई थे उनका नाम था शंभू रत्न जी। हिंदी साहित्य के प्रख्यात लेखक जयशंकर प्रसाद जी का वैवाहिक जीवन भी काफी संघर्ष में बीता। दरअसल बड़े भाई की मौत के बाद इनका विवाह उनकी भाभी विंध्यवासिनी से करवा दिया गया। जो इनके बड़े भाई थे शंभू रत्न जी, उनकी जो विधवा थी विंध्यवासिनी, उनसे इनका विवाह हो गया। लेकिन उनके साथ भी वे बहुत दिन नहीं रह सके, क्योंकि विंध्यवासिनी टीबी नामक एक बीमारी से पीड़ित थी, जिसके चलते उन्नीस सौ सोलह में उनकी मृत्यु हो गई। जिसके बाद वे इतने टूट गए कि उन्होंने जीवन भर अकेले रहने का ही मन बना लिया था। आइए दोस्तों, जयशंकर प्रसाद जी की शिक्षा के बारे में जानते हैं। दोस्तों, शंभू रत्न जी ने इनका दाखिला क्वींस कॉलेज में करवाया, लेकिन जब प्रसाद जी का मन वहां नहीं लगा तब उनके अध्ययन की व्यवस्था घर पर ही कराई गई। प्रसाद जी ने फारसी, हिंदी, संस्कृत, अंग्रेजी एवं उर्दू शिक्षा की प्राप्ति घरेलू स्तर पर ही की थी। वेद, पुराण, साहित्य एवं दर्शन का ज्ञान प्रसाद जी ने स्वाध्याय से ही प्राप्त किया था। इनमें काव्य सृजन के गुण बाल्यकाल से ही निहित थे। चलिए दोस्तों, जानते हैं कि जयशंकर प्रसाद की मृत्यु कैसे हुई थी।
दोस्तों, बड़े भाई की मृत्यु के पश्चात इनका तंबाकू का व्यापार ठप हो गया एवं इनका परिवार ऋण से ग्रस्त हो गया और इस ऋण को चुकाने के लिए इन्होंने अपनी पूरी पैतृक संपत्ति को बेच दिया। दोस्तों, प्रसाद जी को अपने जीवन में अनेक विपरीत परिस्थितियों का सामना करना पड़ा और इनका पूरा जीवन संघर्षों में ही बीता, परंतु प्रसाद जी ने कभी पराजय स्वीकार नहीं की। अपने जीवन के अंतिम पड़ाव में भी उन्होंने अपनी रचनाएं लिखना नहीं छोड़ा। उन दिनों उन्होंने अपने जीवन के सबसे प्रख्यात रचना कामायनी को लिखा। दोस्तों, ये प्रश्न बहुत महत्वपूर्ण है कि कामायनी किसकी रचना है, इसका उत्तर होगा जयशंकर प्रसाद, जिसे उन्होंने अपने आखिरी समय में लिखा था। दोस्तों, कामायनी को हिंदी साहित्य की अमर कृति माना जाता है। आपको बता दें कि उनकी रचना कामायनी में उनकी जिंदगी से जुड़े हर भाव, दुख, सुख, वैराग सभी शामिल हैं, जो कि मानवता की हर अनुभूति का एहसास करवाते हैं। दोस्तों, प्रसाद जी क्षय रोग के शिकार हो गए एवं रंज के द्वारा आपका शरीर बहुत ही दुर्बल हो गया और काशी में ही 15 नवंबर सन 1937 को उनका स्वर्गवास हो गया। अर्थात इनका जन्म स्थान और मृत्यु स्थान काशी ही है। चलिए दोस्तों, जानते हैं कि जयशंकर प्रसाद की प्रमुख रचनाएं कौन सी हैं। दोस्तों, प्रसाद जी ने हिंदी जगत को कई रचनाएं प्रदान की हैं। जयशंकर प्रसाद जी की रचनाएं एवं प्रमुख कृतियां निम्न हैं। दोस्तों, जयशंकर प्रसाद जी की प्रमुख काव्य रचनाएं जो हैं वो हैं आंसू, कामायनी, चित्रधारा, लहर, झरना। जयशंकर प्रसाद के प्रमुख उपन्यास तितली, इरावती, कंकाल हैं। दोस्तों, जयशंकर प्रसाद जी के प्रमुख नाटक हैं चंद्रगुप्त, अजातशत्रु, स्कंदगुप्त, सज्जन, प्रायश्चित, जन्मेजय का नागयज्ञ, विशाख, ध्रुव स्वामिनी। दोस्तों, ये क्वेश्चन बहुत बारी आता है कि ध्रुव स्वामिनी के लेखक कौन है, तो इसका उत्तर होगा जयशंकर प्रसाद। दोस्तों, कहानी भी इन्होंने कुछ लिखी हैं जिनमें आंधी, छाया, इंद्रजाल, प्रतिध्वनि इनकी कहानियां हैं। दोस्तों, निबंध में काव्य कला का नाम अग्रणी है। इसके अलावा उन्होंने कई और निबंध भी लिखे हैं। अर्थात जो जयशंकर प्रसाद जी ने निबंध लिखे हैं उसको हम काव्य कला के नाम से जानते हैं। चलिए दोस्तों, जानते हैं कि जयशंकर प्रसाद जी की भाषा एवं शैली क्या थी। दोस्तों, इनके साहित्य के समान ही इनकी भाषा एवं शैलियों के कई रूप देखे जा सकते हैं। अर्थात इनकी भाषा एवं शैली कोई एक नहीं थी, कई रूपों में ये विस्तृत थी। इनकी भाषा में संस्कृत के तत्सम शब्दों का बहुत अधिक प्रयोग है। भावमयता उनकी भाषा की प्रमुख विशेषता है। भावों एवं विचारों के अनुरूप ही शब्दों का चुनाव किया गया है तथा इनकी भाषा में मुहावरे एवं लोकोक्तियों का प्रयोग बिल्कुल ना के बराबर किया गया है। अर्थात है क्या कि संस्कृत के तत्सम शब्दों का बहुत प्रयोग हुआ है, लेकिन मुहावरों एवं लोकोक्तियों का प्रयोग बिल्कुल ही ना के बराबर किया गया है।
इनकी जो भाषा है उनमें विदेशी शब्द भी कुछ मात्रा में दिखाई पड़ते हैं। इनकी शब्दावली जो है वो संस्कृत निष्ठ, विस्तृत एवं सहज है, अर्थात इनकी जो शब्दावली है वो संस्कृत से प्रेरित है, संस्कृत के शब्द उसमें निहित हैं और वह बहुत ही सरल हैं। दोस्तों, प्रसाद जी की शैली को पांच भागों में बांटा जा सकता है। विचारात्मक शैली, प्रसाद जी की यह शैली चिंतनमयी एवं गंभीर है। इनके निबंधों में विचारात्मक शैली का बहुत अधिक विकास हुआ है, अर्थात जो इन्होंने निबंध लिखे हैं उसमें विचारात्मक शैली का प्रयोग हुआ है। उसके बाद आती है भावात्मक शैली। भावात्मक शैली प्रसाद जी की प्रमुख शैली थी और इनकी सभी रचनाओं में इस शैली के प्रमाण मिलते हैं। जो इन्होंने काव्य रचनाएं की हैं उनमें भावात्मक शैली का बहुत अधिक प्रयोग हुआ है। इसके बाद चित्रात्मक शैली। दोस्तों, जहां जहां प्रसाद जी ने भाव के अंतर्द्वंद का चित्रण किया है वहां पर उनकी चित्रात्मक शैली देखने को मिलती है। अर्थात इन्होंने अपनी जो रचनाएं हैं उसमें प्रकृति के कुछ चित्रों एवं रेखा चित्रों को सम्मिलित किया है और इसी शैली के प्रमाण एवं दर्शन इनकी रचनाओं में मिलते हैं। दोस्तों, जयशंकर प्रसाद जी ने अनुसंधानात्मक शैली में भी कुछ रचनाएं की हैं। गवेषणात्मक विषयों पर लिखे गए जयशंकर प्रसाद के निबंधों में यह शैली पाई जाती है। गंभीर एवं विचारपूर्ण होते हुए भी इस शैली में दुरूहता नहीं है। दोस्तों, इसके बाद जो लास्ट शैली इनकी थी वो थी इतिवृत्तात्मक शैली। दोस्तों, प्रसाद जी के उपन्यासों में इतिवृत्तात्मक शैली के दर्शन भी होते हैं। यह शैली अधिक सरल एवं स्पष्ट है। इसमें व्यवहारिक भाषा का भी प्रयोग किया गया है। आइए दोस्तों जानते हैं कि हिंदी साहित्य में प्रसाद जी का स्थान क्या है। दोस्तों, प्रसाद जी का व्यक्तित्व बहुमुखी प्रतिभा वाला है। वह एक कुशल कहानीकार, निबंधकार, नाटककार एवं उपन्यासकार होने के साथ साथ कवित्व गुणों के धनी व्यक्ति थे। हिंदी साहित्य से प्रसाद जी के नाम को अलग कर पाना बिल्कुल ही असंभव है। हिंदी साहित्य के लिए आपकी उपलब्धि एक युगांतकारी घटना है। युग प्रवर्तक साहित्यकार प्रसाद जी ने काव्य एवं गद्य दोनों ही विधाओं में रचनाएं करके हिंदी जगत को सशक्त एवं प्रभावशाली पत्र प्रदान किया है। इसके साथ ही उन्होंने महाकाव्यों की रचना करके आधुनिक काल में भी अपना अग्रिम स्थान ग्रहण किया है। हिंदी साहित्य में जयशंकर प्रसाद का नाम सर्वोपरि है। दोस्तों, हम आशा करते हैं कि यह वीडियो आपको पसंद आया होगा और हम I S S S C bank से रिलेटेड बहुत सारे क्वेश्चंस और आंसर्स अपने यूट्यूब चैनल पर अपलोड कर रहे हैं, तो आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि वो जानकारी आपको जल्द से जल्द प्राप्त हो सके। इसके अलावा गवर्नमेंट एवं कॉम्पिटिटिव एग्जाम संबंधित किसी भी मटेरियल के लिए आप हमारी website W W W dot Go4Prep dot com visit कर सकते हैं। Thanks for watching this video.